आप सभी को मेरी तरफ से रमज़ानुल मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो। और इस मुबारक महीने के सदक़े में जो कोई भी कहीं भी परेशान हाल है, अल्लाह ताला उसकी परेशानियों को दूर फरमाए और ढेर सारी खुशियाँ मिले। और मैं उम्मीद करूँगी कि आज के कमेंट में मुझे आमीन ही मिले। हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये मेरा पाव के जी का चॉकलेट फ्लेवर का Cake है और ये स्पॉन्ज मेरा दो तीन दिन पहले का ही बना हुआ फ्रिज में रखा था। आप भी ऐसा स्टोर करके रख सकते हैं, कोई भी फ्लेवर का कोई दिक्कत नहीं है। आप है ना उसको आठ से दस दिन तक का आराम से रख सकते हैं, लेकिन हाँ खुला नहीं रखना है, आपको क्लीन रैप में रैप करके रखना है या किसी भी थैली में लपेट कर रखना है, पेपर में नहीं रखना है। आपका आठ से पंद्रह दिन तक के बीच में वो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, लेकिन मेरा मानना है दस दिन तक का बहुत है, आप उससे ज़्यादा ना स्टोर करें। अगर ऑर्डर नहीं आते हैं तो आप यूज़ कर लिया करें। और ये है ना मैं दो लेयर करी हूँ, दोनों को ही अच्छे से सोकिंग करी हूँ। और whipping cream है ना मेरे पास बहुत ही थोड़ा सा था, जो ये पाइपिंग बैग में देख रहे हैं ना आप, इतना फाइनल था मेरे पास है ना, ऊपर डेकोरेशन करने के लिए बिल्कुल भी नहीं था। और इतना थोड़े से के लिए व्हिप करना भी मुश्किल ही रहता है, व्हिप ही नहीं होता है जल्दी, मशीन ही नहीं चलेगा उसमें उतने थोड़े में। और मुझे ऑर्डर भी नहीं थे और ख़ाली मुझे यही Cake बनाना था, तो मैं बोली कि जाने दो, बिना नोज़ल और बिना चॉकलेट के आज मैं अपने Cake को सजाऊंगी, क्योंकि मेरे पास गार्निशिंग भी नहीं थी जब मैं ये Cake बना रही थी। नहीं तो दो चार गार्निशिंग ऊपर रख दो ना तो Cake सज ही जाता है, उसके बाद फ्लावर्स की ज़रूरत नहीं रहती है छोटे Cake में। और मुझे तो लग रहा था कि आइसिंग भी होगी कि नहीं, लेकिन आइसिंग तो अच्छे से हो गई थी, उसमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं पड़ा था। अगर मेरी आइसिंग अच्छे से नहीं होती तो मुझे व्हिप करना ही पड़ता, लेकिन आइसिंग हो गई थी तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। बिना नोज़ल और गार्निशिंग के मेरा ये Cake इतना सुंदर तैयार हुआ है कि आप है ना बनाना चाहेंगे, जो नए नए होंगे, सीख रहे होंगे, और जिसको बनाना आता होगा तो उसकी तो क्या ही बात है, वो तो कुछ भी अपने Cake में बना सकता है। लेकिन जो नए नए सीख रहे हैं ना, उनके लिए शुरुआती दौर में ऐसा Cake बनाएंगे ना तो काफ़ी अच्छा रहेगा। हाँ, अगर आपके पास गार्निशिंग है तो ओनली दो चार गार्निशिंग इसके ऊपर रख देंगे ना तो और भी सुंदर लगेगा। लेकिन मेरा ये भी सुंदर लग रहा था, ऐसा नहीं है कि ये सुंदर नहीं लग रहा था। और ये जो गनाश मैं डाल रही हूँ ना, ये थोड़ा सा थिक था क्योंकि मैं इसको गर्म नहीं करी थी। आप जब यहाँ पर डालना चाहें ना तो उससे पहले थोड़ा सा गर्म कर लें, क्योंकि क्या था मैं दो Cake बनाई थी तो जिससे पहले बनाई थी उसी टाइम मैं मेल्ट करी थी इसको, और यहाँ पे ये थोड़ा थिक हो चुका था। जब वो ठंडा होता है ना तो थोड़ा थिक हो जाता है। और ये मेरा छोटा Cake था, अगर बड़ा होता तो काफ़ी सारा गनाश लग जाता। और मुझे है ना थोड़ा गनाश एक्स्ट्रा डालना ही था, क्योंकि थोड़ा ज़्यादा चॉकलेटी रहेगा तो और भी टेस्ट रहेगा, और कोई डेकोरेशन नहीं था तो मैं बोली ना थोड़ा थिक गनाश डाल दूँगी। और सोयल वाली डिज़ाइन बना दी हूँ, और थोड़ा सा बारीक वाला स्प्रिंकल डाली हूँ, और थोड़ा है ना बड़ा बड़ा वाला डाली हूँ, और जगह जगह पे डाली हूँ, ऐसा नहीं कि कहीं भी डाल दी हूँ, एक एक उठा कर डाली हूँ। आप एक जगह डाल देंगे ना दो चार बड़ा हुआ तो उतना अच्छा नहीं लगेगा, तो आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि एक एक उठा उठा के रखेंगे। और वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी होगी तो please like share and subscribe ज़रूर कर देना, और कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। और एक ये birthday का टैग लगाई हूँ, और ये रहा मेरे Cake का फाइनल लुक। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.